हेलो फ्रेंड्स, मैं Sushma Kuhad, welcome to my channel. Friends, इस चैनल पर ये जो जेंट्स के लिए एक्सेल साइज फुल बाजू जैकेट को बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप सिखाना शुरू किया हुआ है, आज इसका ये पार्ट नंबर टू है। आज की इस वीडियो में मैं आपको बैक पार्ट के हिसाब से frontकेLeft और राइट दोनों पार्ट में फंदे कितने लेने हैं, बॉर्डर डिजाइन कैसे सेट करना है, बटन पट्टी कैसे बनानी है और इसमें बटन होल कैसे बनेगा, ये सब बताऊंगी। तो चलिए फ्रेंड्स, आज की वीडियो शुरू करते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये इसका बैक पार्ट है। बैक पार्ट में हमने लिए हैं 130 यानी 130 फंदे। जब हम इसके frontकेLeft और राइट दोनों पार्ट को बुनेंगे तब इसमें हमें बैक पार्ट में जितने फंदे लिए हैं उसका हाफ करेंगे, फिर जितने फंदे की बटन पट्टी बनानी है उन फंदों का हाफ करेंगे और एक पार्ट के हम फंदे लेंगे। तो बैक पार्ट में है 130 फंदे, 130 का जब हम हाफ करते हैं तो 65 और बटन पट्टी बनाएंगे 10 फंदे की, तो 5 फंदे हो गए बटन पट्टी के, तो 65 प्लस 5 70, 70 फंदे लेफ्ट पार्ट के और 70 फंदे इसके राइट साइड के पार्ट के, तो यानी दोनों पार्ट में हम 70 70 फंदे इसमें डालेंगे। तो ये देखिएगा, ये इसका Right Side का पार्ट है और ये इसका लेफ्ट साइड का पार्ट है। 70 फंदे इसमें डाले हैं और 70 फंदे मैंने इसमें डाले हैं। फंदे डालने के बाद जैसे मैंने आपको डिजाइन बनाना बताया है पार्ट वन में, सेम ऐसे ही हमारा ये डिजाइन एडजस्ट हो गया 70 फंदे में, क्योंकि 4 के मल्टीपल प्लस 2 फंदे से एडजस्ट होता है तो ना कोई फंदा इसमें ज़्यादा बचा और ना ही कम हुआ। 17 चौके 68 और उसमें प्लस 2, 70 फंदे में आराम से एडजस्ट हो गया है। अब इसमें हमें देखिए क्या करना है। अब ये इसका जो है पार्ट है, इसमें हमने बटन पट्टी नहीं बनानी है, ये इसका Right Side का पार्ट है, ये है लेफ्ट साइड का। मैं इसमें यहाँ पर पहला बटन होल बनाऊंगी। आप बटन होल लेफ्ट या राइट किसी भी साइड पे बना सकते हो, इससे हमारी जो जैकेट होती है उसमें कोई अंतर नहीं पड़ता है। तो मैंने यहाँ पर ये जो इसका Right Side का पार्ट है इसका बॉर्डर कंप्लीट कर लिया है। इसमें सिर्फ अब हमें यहाँ आगे से बटन पट्टी और थोड़े से डिजाइन को ऊपर चलाना है। अब ये जो हमारा पार्ट है लेफ्ट साइड का, ये देखिएगा, इसमें मैंने यहाँ पर अगर हम अपनी उंगल से नापे तो 3 उंगल से थोड़ा कम ही है, इतना हमने बुना है। और इंची टेप से भी नाप कर दिखा देती हूँ। ये देखिएगा, इंची टेप से आप नाप के देखिएगा, 2 इंच से कम है, ये 2 इंच से थोड़ा सा कम है। और अब हम यहाँ पर इसमें पहला बटन होल बनाएंगे। तो देखिए बटन होल कैसे बनेगा। यहाँ पर हमें जो 10 फंदे की बटन पट्टी रखनी है उसमें से हम यहाँ देखिए, क्योंकि हमारा ये डिजाइन है ये उल्टी साइड पर बनता है, और ये जो सीधी साइड की सिलाई होती है वो पूरी उल्टी बुनी जाती है। तो आपका डिज़ाइन यहाँ पर किसी भी तरह से आ सकता है, ये आप अब देख लीजिए, क्योंकि डिज़ाइन मैं पार्ट वन में बिल्कुल पूरा बनाना बता चुकी हूँ, फिर भी मैं थोड़ा सा आगे आपको रिपीट ज़रूर करवाऊँगी। तो पहला फंदा एज स्टिच है, एक हो गया। अब यहाँ पर हमें ये देखना है कि इससे पहली बार में ये यहाँ एक से तीन बने थे या तीन से एक हुआ था। तो मेरा इससे पहली बार में एक से तीन बने हैं, तो ये हम यहाँ तीन फंदों का अब एक फंदा बनाएंगे। अब हम एक से तीन बनाएंगे, धागा पीछे, एक बार सीधा बुना, धागा अपनी तरफ, एक बार उल्टा बुना, फिर धागा पीछे, एक बार सीधा। क्योंकि देखिए ये हमारा ऐसे आएगा तो यहाँ हमारे बटन पट्टी बनेगी और बटन होल यहाँ पर आएगा। तो यहाँ पर देखिए हमारे कितने फंदे हो गए, एक दो तीन चार पाँच, यानी हमारे पांच फंदे हो गए हैं। अब हम धागा अपनी तरफ करेंगे और ये देखिए तीन का एक बनाएंगे। तो छः फंदे के बाद हम अपना बटन होल इसमें बनाएंगे। अब बटन आप देख लीजिएगा आपको किस साइज के लगाने हैं। अगर आपको थोड़े बड़े साइज के लगाने हों तो धागे को आप थोड़ा लूज करके दो बार लपेट दीजिए, और अगर बिल्कुल ही छोटे लगाने हो तो एक बार में लूज करके लपेटिए, नहीं तो थोड़ा सा टाइट करके दो बार लपेटिए, ना छोटे ना बड़े, ये आपके बटन लग जाएंगे। अब देखिए यहाँ पर हमें एक फंदे से तीन बनाने हैं, तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, ये जो हमने धागा लपेटा है इसको इस तरीके से लपेटेंगे ऐसे करके, ताकि हम एक से जो तीन बनाएं वो बिल्कुल परफेक्ट बने। तो हमने बैक साइड की तरफ से लपेट दिया है दो बार। अब इस एक फंदे के तीन बनेंगे। देखिए एक बार सीधा बनाया, धागा अपनी तरफ करके एक बार उल्टा बुना, फिर धागा पीछे, एक बार सीधा। तो यहाँ हमारे बटन के लिए, जाली के लिए हमने लपेट दिया है। आगे हमारा डिजाइन बिल्कुल सेम तरीके से कंटिन्यू होगा। फिर उल्टी साइड से हमें पूरी सिलाई को, ये उल्टी साइड है, सीधी साइड से सिलाई इसकी पूरी उल्टी बुनी जाएगी। दो सिलाइयों का डिजाइन है जो कि पार्ट वन में बुनना बताया हुआ है। तो अब मैं डिजाइन के हिसाब से इस सिलाई को कंप्लीट कर लेती हूँ। फिर सीधी तरफ से यहाँ तक मैं सिलाई को उल्टा बुनती आऊँगी, जो हमने लपेट कर जाली डाली है उसको बना के दिखाऊंगी। तो ये देखिए उल्टी साइड से डिजाइन को बनाकर हम आ गए सीधी साइड पर, और सीधी साइड से इसकी सिलाई बिल्कुल उल्टी उल्टी बनाई जाती है। तो हम आ गए यहाँ पर जो हमने दो बार लपेट कर ये जाली बनाई हुई है बटन होल के लिए, तो इसको भी हम ऐसे लेंगे और इस जाली को यहाँ पर उल्टा बुन देंगे और इसको उतार देंगे, और आगे के फंदों को भी अब हम उल्टा ही बुनेंगे। तो पहला बटन होल हमारा यहाँ पर तैयार हो गया है, लेकिन एक फंदा इसमें हमारा बढ़ गया है, जो कि हम इसमें उल्टी साइड से अब इस फंदे को घटाएंगे। तो उल्टी साइड पर डिजाइन बनता है और सीधी साइड से सिलाई उल्टी बन रही है।
तो अब देखिए, पहला फंदा ये इसका एज स्टिच है। अब हम धागा पीछे करेंगे, इस एक फंदे के यहाँ तीन बनाएँगे। एक बार सीधा बनाया, धागा अपनी तरफ, एक बार उल्टा बनाया, फिर धागा पीछे, एक बार सीधा बनाया, फिर धागा अपनी तरफ करेंगे और यहाँ हम तीन का एक फंदा बना देंगे। अब ये देखिएगा, ये वाला जो फंदा है इस एक के हमें तीन करने हैं और ये हमारा जाली से बढ़ा हुआ है। तो हम क्या करेंगे, इन दोनों को एक साथ लेंगे ताकि ये फंदा हमारा कम हो जाए और हमारा बटन होल अच्छे से बन जाए। आप वैसे इधर जो तीन का एक करेंगे उनके साथ भी चार का एक कर सकती हैं, लेकिन यहाँ ज़्यादा आसानी रहेगी। तो इन दोनों में अब आगे की साइड से सिलाई डालेंगे, एक सीधा धागा अपनी तरफ, एक बार उल्टा धागा पीछे और एक बार सीधा। तो देखिए जो जाली से फंदा बढ़ा था वो हमारा यहाँ पर कम हो गया और ये पहला बटन होल तैयार हो गया। आगे जैसे हमारा डिजाइन है सेम वैसे ही हम इसको बनाते जाएंगे सीधी और उल्टी साइड से। इतना ही हमें बॉर्डर बनाना है जितना हमने बैक पार्ट में बनाया है। तीन इंच का बॉर्डर है ये। और ये जो बटन होल मैंने बनाकर दिखाया है, बटन होल का गैप आप अपने हिसाब से रखिए, कितना कितना आपको रखना है। सेम तरीके से आप इसमें बटन बनाते जाइए और इसको आप कंप्लीट कीजिए। तो हमें इतना बॉर्डर इसका अब ये बनाना है। तो एक बार इसको बुनते हुए इस बॉर्डर की लेंथ मैं सेम इतनी ही बना लेती हूँ। ये देखिए इस पार्ट की हमने लेंथ पूरी कर ली है, इसकी भी मैं पूरी कर लेती हूँ। फिर बटन पट्टी के साथ हमें कितने फंदे यहाँ पट्टी के साथ साथ चलाने हैं वो मैं आपको अलग करके उनको बना के दिखाऊंगी। पहले मैं इस बॉर्डर की लेंथ यहाँ तक बुन लेती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस बॉर्डर की लेंथ मैंने कंप्लीट कर ली है। अब इसमें हम यहाँ पर 10 फंदे की बटन पट्टी और 12 फंदे डिजाइन के साथ में और लेकर चलेंगे और बाकी के जो फंदे हैं उनको इसी तरह से सीधा उल्टा हम बुनेंगे। तो इसकी लुक बहुत ही सुंदर आएगी। अब देखिएगा इसकी जो बटन पट्टी है वो हमारी यहाँ पर है, तो हम यहाँ से और यहाँ पर 22 फंदे रहने तक बाकी के सभी फंदों की सीधी सीधी बुनाई करेंगे। तो पहला फंदा तो हमारा एज स्टिच है, इसे आप उतारिए या उल्टा बनाइए। उसके बाद आप धागा पीछे कीजिए और 22 फंदे रहने तक बाकी के सभी फंदों को हम सीधा सीधा बुनेंगे, क्योंकि बॉर्डर की जो हमारी लेंथ है वो कंप्लीट हो चुकी है। तो अभी मैं इन्हें सीधा सीधा बुन लेती हूँ यहाँ पर 22 फंदे रहने तक। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने 48 फंदों को सीधा बुना है और यहाँ बच गए अब हमारे 22 फंदे, क्योंकि हमारे पास टोटल हैं 70 फंदे। तो अब धागा अपनी तरफ करेंगे। 48 फंदे बुनने के बाद इन 22 फंदों को हम सीधी साइड से उल्टा बुनेंगे। तो ये देख लीजिए, यहाँ पर अब हमारे 10 फंदे इसमें बटन पट्टी के हैं और 12 फंदे हमने एक्स्ट्रा ले लिए हैं, जो पट्टी के साथ साथ डिजाइन में चलेंगे तो इसकी लुक बहुत ही सुंदर आएगी। तो अब आप इन 22 फंदों को उल्टा बुनिए। तो ये देखिए, इन फंदों को मैंने उल्टा बुन लिया है। अब आ जाइए इसकी उल्टी साइड पर। उल्टी साइड पर इन 22 फंदों में हमारा डिजाइन बनेगा। तो पहला फंदा एज स्टिच है, इसे उतारिए या उल्टा बनाइए। अब यहाँ पर देखिए, ये एक से तीन बनाए हुए हैं। इन तीन का हम यहाँ पर एक फंदा करेंगे, क्योंकि डिजाइन मैं आपको पहले बनाना बता चुकी हूँ, तो सेम तरीके से हमारा बन रहा है। जो एक से तीन किए हुए हैं उन तीन का अब एक करेंगे, फिर धागा पीछे और एक फंदे के तीन बनाएंगे। एक फंदा हमने सीधा बनाया, धागा अपनी तरफ, एक उल्टा, धागा पीछे और एक सीधा। जब आप इसे बनाओगे तो आपको अपने आप पता चल जाएगा कि यहाँ पर हमारे एक से तीन है या तीन से एक किया हुआ है, वो आपको अपने आप ही पता चलेगा। फिर ये हमारे तीन फंदे हैं, इन तीन का हम एक करेंगे, फिर धागा पीछे एक के तीन बनाएंगे। एक उल हमने सीधा बनाया, एक उल्टा और फिर धागा पीछे करके एक सीधा। फिर ये जो तीन फंदे हैं हम तीन का एक कर देंगे, धागा पीछे एक से तीन बनाने हैं। बाईस फंदों पर ही हमारा ये डिजाइन बनेगा। आपको ये भी अलग से ही अब दिख जाएगा। ये देखिए, तीन का एक किया, फिर हमने एक फंदे के यहाँ पर तीन बनाए। उसके बाद ये एक फंदा हम देखिए यहाँ पर उल्टा बुनेंगे। तो यहाँ तक के जो हमारे फंदे हैं एक बार आप गिन के देख लीजिएगा। ये दो, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह। यहाँ पर अभी हमारा ये तीन का एक होगा। ये हमने तीन का एक किया, फिर धागा पीछे एक से हम ये तीन बनाएंगे, फिर धागा अपनी तरफ। फिर ये देखिएगा यहाँ पर हमारे जो है फंदे, ये फंदे हमारे पूरे हो जाते हैं। इस एक फंदे को हम उल्टा बुनेंगे और यहाँ जब हम ध्यान से देखेंगे तो ये यहाँ पर उल्टे उल्टे फंदे दिख रहे हैं और इधर से सीधे दिख रहे हैं। इन फंदों को आप गिन कर देखिए, यहाँ तक आपके 22 फंदे हो चुके हैं। अब आगे के जो फंदे 48 बच गए हैं इनको हम बिल्कुल उल्टा उल्टा बुन देंगे। एक या दो सिलाई जब आपकी इस तरह से बन जाएगी तब आपके ये 48 फंदे एक साइड के और 22 फंदे एक साइड के आपको बिल्कुल क्लियर नज़र आने शुरू हो जाएँगे। हर बार आपको गिनने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये तो इसकी पहली सिलाई है, इसलिए थोड़ा सा ध्यान देना पड़ता है। तो अब इसको हम उल्टा उल्टा बुन लेते हैं। फिर सीधी साइड से जो हमारे 48 फंदे हैं वो हमारे सीधे बुने जाएँगे। आगे के जो 22 फंदे हैं वो हमारे उल्टे बुने जाएँगे। तो मैं इन दोनों सिलाइयों को कंप्लीट कर देती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, उल्टी और सीधी दोनों साइड की सिलाइयाँ कंप्लीट हो गई हैं। एक बार फिर से आप डिजाइन को देख लीजिए, फिर मैं आपको दूसरे पार्ट में बनाकर दिखाऊंगी। तो ये पहला फंदा हमारा एज स्टिच हो गया। अब हम धागा पीछे करेंगे और इस एक फंदे के अब तीन बनेंगे। एक सीधा हो गया, एक बार उल्टा हो गया और धागा पीछे करके एक बार सीधा हो गया। तीन फंदे हो गए। फिर हम तीन का एक फंदा बनाएंगे तो ये चार हो गए। धागा पीछे एक से तीन बनाइए तो यहाँ पर हमारे ये सात फंदे हो गए। अब धागा अपनी तरफ करके हम तीन का एक करेंगे तो ये हमारे आठ हो गए। फिर धागा पीछे एक से तीन बनेंगे तो आठ और तीन ग्यारह फंदे हो गए। फिर हम तीन फंदों का एक फंदा बनाएंगे तो बारह फंदे हो गए। फिर एक से तीन तो बारह और तीन यहाँ पर हमारे पंद्रह फंदे हो गए। फिर हम तीन का यहाँ एक फंदा बना दें तो सोलह हो गए। फिर ये देखिए एक से हमने तीन बनाए तो सोलह प्लस तीन उन्नीस हो गए। और ये फिर हम देखिएगा तीन फंदों का एक फंदा बना देंगे, ये हो गए हमारे। और ये जो हमारा लास्ट का फंदा है ये वाला जैसे उल्टा होता है, ये आगे के जितने फंदे ये सब आपके उल्टे ही बुने जाएंगे। और अगर आपको फंदों की काउंटिंग करने में कोई दिक्कत होती है तो जो आपके 22 फंदे का डिजाइन बनता है वहाँ पर आप कोई भी मार्कर लगा दीजिएगा। और फिर जब हम सीधी साइड पर आएंगे तो जो हमारे 22 फंदे डिजाइन के हैं वो तो उल्टे बुने जाएंगे और जो 48 फंदे हैं वो हमारे सीधे बुने जाएंगे। तो अब मैं इसकी सीधी और उल्टी दोनों साइड की सिलाइयों को पूरा कर लेती हूँ, फिर मैं आपको ये वाला पार्ट में एडजस्ट करके दिखाती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से एक साइड के पार्ट में हमारे इधर के फंदे सीधे सीधे हो गए हैं और 22 फंदों पर हमारा ये डिजाइन एडजस्ट हो गया। अब देखिए आप इस तरह से 22 फंदे के यहाँ पर एक मार्कर लगा के रख सकती हैं ताकि आपको सीधी या उल्टी किसी भी साइड से अगर डार्क कलर हो तो फंदों को गिनना ना पड़े। लाइट कलर में तो बहुत आराम से दिख जाता है, डार्क कलर में थोड़ी सी दिक्कत होती है, तो आप यहाँ मार्कर लगा सकती हैं। अब एक पार्ट में हमारा ये सेट हो गया है। अब आ गया दूसरी साइड का पार्ट। और ये देखिए पहला बटन होल तो मैंने आपको यहाँ पर ये बनाकर दिखाया था। आप बटन होल इसमें बनाना ना भूलें, अपना गैप रखते हुए इसमें बटन होल बनाते जाएं।
और अब हम दूसरी साइड के पार्ट में यहाँ एडजस्ट करेंगे। अब इसमें तो हमने यहाँ से बुनना शुरू किया था और लास्ट के 22 फंदों को उल्टा किया था। ये इधर वाले पार्ट में हमारे पहले 22 फंदे उल्टे बुने जाएँगे और आगे के 48 फंदे सीधे बुने जाएँगे। तो आप धागा अपनी तरफ़ कीजिए और इस तरह से 22 फंदों को उल्टा बुन लीजिए। तो ये देखिए, यहाँ पर मैंने इन 22 फंदों को उल्टा बुन लिया है। पहचान के लिए आप यहाँ पर मार्कर लगा दीजिए ताकि फंदों को बार-बार ना गिनना पड़े। अब हम धागा पीछे करेंगे और आगे के सभी फंदों को हम सीधा सीधा बुन देंगे। फिर आएँगे हम इसकी उल्टी साइड पर। उल्टी साइड से ये जो मार्कर अब हमने लगा दिया है पहचान के लिए, यहाँ तक के फंदों को सीधा सीधा बुनेंगे और आगे के 22 फंदों पर फिर हम डिजाइन बनाएँगे। तो ये सीधी साइड से और उल्टी साइड से यहाँ तक फंदों को बुनाई कर लेती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, उल्टी साइड से इन 48 फंदों को मैंने उल्टा उल्टा बुन लिया है। अब ये जो मार्कर है, अगर आप चाहो तो इसे ऐसे ही बार-बार लगाते जाइए ताकि हमें आसानी रहे अपने फंदों को समझने में। अब ये आगे के जो 22 फंदे हैं, ये देखिएगा, ये वाला जो फंदा है ये तीन का एक किया हुआ है। तो अब की बार हमें यहाँ से डिजाइन को सेट करना है, तो हम क्या करेंगे, इस फंदे को तो उल्टा बुन लेंगे। फिर ये जो तीन के एक किए हुए हैं, इन तीन का हम यहाँ पर एक फंदा बना देंगे। फिर देखिए हम धागा पीछे करेंगे, एक से हम तीन फंदे ये बनाएँगे। फिर आप धागा पीछे अपनी तरफ ले आइए और तीन फंदों का यहाँ पर एक फंदा आप कर दीजिए। ऐसे करते हुए हमें सिलाई को कंप्लीट करना है। तो ये देखिए हमने ऐसे सिलाई को बना लिया है। अब हम आ गए हैं इसकी सीधी साइड पर। तो फिर से हम अपने 22 फंदों को उल्टा बुनेंगे। देखिए एक, दो, तीन, चार और ये पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह और ये बारह, तेरह, चौदह और ये पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस और ये बाईस। देखिए बाईस फंदे हमारे जिन पर डिजाइन चलेगा ये उल्टे हो गए हैं। अब अपने मार्कर को यहाँ पर ले लीजिएगा और धागा पीछे करके आगे के फंदों को आप सीधा बनाइए। उल्टी साइड से फिर आप आओगे तो ये एक फंदा तो आपका दोनों तरफ से ऐसे ही उल्टा चलेगा। फिर ये देखिए इस फंदे के एक के तीन हो जाएँगे, आगे जो एक से तीन किए हुए हैं उनके आपके जो है तीन का एक हो जाएगा। ये आपको अपने आप दिखेगा। अब आगे के फंदों को सीधा बनाइए, उल्टी साइड से ये फंदे उल्टे और इन पर डिजाइन।
तो फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ कि आपको ये बॉर्डर बॉर्डर के साथ हमारी बटन पट्टी और जो हमें डिज़ाइन इसके साथ लेकर चलना है, वो आपको इसमें एडजस्ट करना आ गया होगा। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में इतना ही। अब आपको सिर्फ इतना ही करना है, जो हमारी बटन पट्टी और डिज़ाइन एडजस्ट हो गया है, इसको साथ में लेके चलना है इतने फंदों में और ये सीधे बुनने हैं। अब हम इसकी थोड़ी सी लेंथ बना लेते हैं, फिर मैं आपको इसके नेक्स्ट वीडियो में इसमें लेफ़्ट और राइट दोनों पार्ट में साइड पॉकेट बनाना बताऊंगी। अगर फ्रेंड्स आज की वीडियो आपको पसंद आई हो, मेरा बताने का तरीका पसंद आया हो, तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने सभी फ्रेंड्स ग्रुप में इसे शेयर कीजिए और अगर आप चैनल पर न्यू जुड़े हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कीजिए ताकि आने वाली सभी वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके और आप मेरे चैनल के सारे वीडियो सबसे पहले देख सकें। Thank you.